अब दोस्तो अभी मैक्सिमम का फोन में टॉप अपप दा एंडुपर हम लोगों के एक कस्टम फ्लेवर मिल जाता है सारे की सारे फोन का में शाप्ट्वेर का बेस तो एंडुएट वेस में ही होता है बट अभी अल्मुष्ट सभी कंपणी का फोन में टॉप अपप दा एंडुएड अपना अपना कस्टम फ्लेवर होता है तो इस वीडियो में मेरा पास ओनार का निव लांचेश ओना नाइन लाइट है और मैं आज आप लोगों को ओनार का ओन कस्टम फ्लेवर में बताने वाला हूँ जिसको यूज करके आप आपका ओनार फोन को और भी बड़िया तरीके से कस्टमाइज कर सकते है तो नमस्ते दोस्तों मैं हूँ कोई शिक्ते चलिए वीडियो शुरू करते है नमर वान लॉक स्किन फीचर्स तो दोस्तों सबसे फ़हले लॉक स्किन से सुरू करते है तो दोस्तों अगर आप लॉक स्किन में नीचे से उपर की तरफ स्वाइब करते है तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा बहुत सरे quick shortcut का option आपका phone locked है या unlocked है no matter आप यह सब quick setting में अराम से lock skin से ही access कर पाएंगे यहाँ पे आपको बहुत सरे useful shortcut का option मिल जाएगा जैसे कि sound recorder, calendar, torch light, timer, QR code scanner etc आप यह सब quick shortcut को lock skin से ही easily access कर पाएंगे बिना phone को unlock करके तो यह काफे अच्छा features है quickly यह सब apps में access करने के लिए दोस्तों lock skin में power button, volume up button and volume down button का अलग-अलग secret features है first trick है अगर आप quickly camera को launch करना चाहते है तो आप volume down button को दो बर प्रेस किजिए तो camera launch हो जाएगा और अभी आप volume up and volume down button को photo capture करने के लिए as a shutter button की तरह भी use कर सकते है उसके बाद second trick है अगर आप power button को 3 times के लिए प्रेस करेंगे तो आप emergency call कर पाएंगे बिना phone को unlock करके तो यह काफी अच्छा feature है emergency time के लिए दोस्तों maximum Chinese manufacturer का phone में सारे के सरे apps main home screen का उपर ही आ जाता है कोई भी app drawer का feature नहीं मिलता है लेकिन दोस्तों अगर आप app drawer का feature को use करना पसंद करते है तो आप EMUI 8 में app drawer का feature को enable कर सकते है उसके लिए आपको setting में जाना है then display option में जाईए और यहाँ पे आपको मिल जाएगा home screen style का नाम से एक option और यहाँ से आप app drawer का feature को enable कर सकते है तो आभी आपको app drawer का icon मिल जाएगा main home screen में और यहाँ पे आपको आपका phone में install हुआ सारे के सारे apps मिल जाएगा नामबर फोर swipe down to search दोस्तों अगर आप screen पे कहाँ भी swipe down करेंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा एक search bar यह feature phone को one hand में use करने के लिए और quickly आपका काम को complete करने के लिए काफी helpful features है नामबर फाइब pinch out gestures on home screen for hide apps दोस्तों list में अगला features काफी interesting है अगर आप skin पे कहाँ भी pinch out gestures करेंगे तो आप कोई भी apps को hide कर सकते है main home screen से आप यहाँ पे कोई भी apps को add कर सकते है उस app को main home screen से hide करने के लिए और जब आपने उस app को खुद यूज़ करना चाहेंगे तो same pinch out gestures को यूज़ करके आप यहाँ से उस hidden apps को यूज़ का सकते है काफी interesting feature सा है और useful भी है नामबर 6, 100 UI next one अगर आपका phone को one hand में use करने के लिए comfortable feel नहीं आता है तो आप आपका phone में 100 UI को use कर सकते है आपको main setting page में smart assistant का option में 100 UI का option मिल जाएगा यह 100 UI का option को enable करने के बाद आपको save navigation button में right to left side या तो left to right side में swipe करना है तो आपका screen एक छोटा सा window में आ जाएगा और आभी आप काफे अच्छा से one hand से आपका phone को handle कर सकते है right hand या तो left hand दोनों से ही और यहाँ पे shifting keyboard का option भी आपको मिल जाएगा यह feature को अगर आप enable करके रखेंगे तो आप dialer को भी right side या तो left side की दरब रख सकते है one hand से use करने के लिए नामर 7, eye comfort mode next one अगर आप phone को night में ज्यादा use करते है तो हम सभी ने गानते है वो eye के लिए अच्छा नहीं होता है क्योंकि display से जो blue light आता है वो नीन को disturb करता है तो इसलिए अगर आप night में internet browsing करते है या तो ebooks बगड़ा परते है तो उस वक्त आपका eye को blue light से protect करने के लिए आप eye comfort mode को use कर सकते है आपको main setting का अंदर display option में eye comfort का नाम से एक option मिल जायागा इस option को अगर आप enable लगते है तो display थोड़ा सा blue से warm type का हो जायागा यहाँ पर आप time schedule भी कर सकते है और color temperature को भी अपना ही सब से set कर सकते है काफी useful feature है हम सभी को इस तरह का feature को use करना चाहिए दोस्तो अगर आप skin recording करना चाहते है तो उसके लिए आपको कोई भी third party app को use करने का ज़रूरत नहीं है हलाकि आपको यहापे कोई भी skin recording के लिए dedicated application नहीं मिलता है पर अगर आप power button और volume आप button को एक से दो सेकंड के लिए long press करके राखेंगे तो आप skin recording कर पाएंगे इवेन अगर आप notification panel को edit करते है तो आपको यहापे skin recording का toggle भी मिल जायागा आप इसको notification panel का front side में drag करके लेका आईए तो आप easily notification panel से भी one click में skin recording कर पाएंगे दोस्ता अगर आपको battery backup को लेकर problem है या तो ऐसे कोई situation है जहाँ पर best possible आपको battery को save करना है future users के लिए तो आपको इस phone में others phone की तरह battery saving और ultra power saving का मूद तो आपको मिली जायेगा पर उसके साथ साथ आपको और भी एक बहुत ही useful feature मिलता है जो कि अगर आप चाहे तो आप display resolution को भी change का सकते है आप main setting में जाके display option में जाएंगे या तो main setting से battery option में जाएंगे तो आप यहाँ से display resolution को change का सकते है बाइडिफल ये एक full HD plus यानि 2160 pixel into 1080 pixel resolution का display है तो ये काफी ज़्यादा battery भी consume करता है बाट आप ये full HD plus resolution का display को as a HD plus display यानि 720p display की तरह यूज का सकते है जो कि आपका phone का battery को save गारने के लिए काफी helpful रहाएगा और आप best possible battery को save गार पाएंगे इभन आपको यहाँ पे smart resolution का option भी मिल जाएगा इभन आगर आप smart resolution का option को enable करके रखते है तो automatically battery percentage का हिसाब से screen resolution set हो जाएगा दोस्तो EMUI 8 में smart assistant का अंदर और एक अच्छा feature मिल जाता है motion control का नाम से यहाँ पे आपको चार अलग-अलग useful feature मिल जाता है फर्स्ट feature का नाम है flip to mute यानि अगर आपको कोई भी call आता है और अगर आप phone को flip कर देता है तो ringtone mute हो जाएगा उसके बाद आपको Xiaomi का MIUI के जैसा Honor का EMUI में भी three finger swipe to take screenshot का option मिल जाएगा यानि अगर आप skin में कहाँ भी three finger से swipe down करेंगे तो आप screenshot ले पाएगे और अगर आपको कोई भी long screenshot लेना है कोई भी chat history या तो कोई भी website का content जो कि एक ही page में नहीं आता है तो उसके लिए आप same three finger से swipe down कीजिए and then यहापे आपको मिल जाएगा school shot का नाम से एक option और आभी आप यहाँ से long screenshot यानि multiple pages का screenshot को एक ही screenshot में ले पाएगे और दोस्तों यह screenshot लेने के लिए और भी एक shortcut है अगर आप power button और volume down बटन को एक ही साथ प्रेस करेंगे तो आप same feature को use कर पाएंगे और यहापे smart assistant का अंदर और भी एक खास feature है double touch का feature यह feature को अगर आप enable करके रखेंगे तो आप screen में double tap करके screen को wake up and off कर सकते है number 11 navigation dock दोस्ता अगला feature काफी एक interesting feature है जो कि यह navigation dock आपको main setting में smart assistant का option में system navigation का नाम से एक option मिल जाएगा और यहाँ पर आपको मिल जाएगा navigation dock का feature यह option को enable करने से आपका screen में एक छोटा सा ball की तरह आजाएगा जो कि basically एक multifunctional navigation button है इसको आप screen में कहाँ भी drag करके रख सकते है इस button में एक बाद touch करने से वो as a back button की तरह काम करेगा and थोड़ा सा hold करके button को release करते है तो आप home screen में आ जाएगे and hold करके right to left side में swipe करते है तो recent tax bar में access कर पाएगे और अगर आप software renewal navigation button को hide करना चाहते है और सेप ये navigation dock का feature को यूज करना चाहते है तो उसके लिए भी आपको navigation को hide करने के लिए भी option मिल जाएगा दोस्तो अगर आप कोई भी apps का multiple account यूज करना चाहते है like दो facebook account या तो दो whatsapp account तो आपको EMUI 8.0 में apps twin का feature भी मिल जाएगा अब main setting में जाके apps and notification setting में जाएगे तो आपको यहापे app twin का option मिल जाएगा same saomi का MIUI का dual apps का feature की तरह आप यहाँ से apps का clone मना के दो अलगलग accounts को एकी साथ एकी phone में यूज कर पाएगे ये feature आपको by default phone में ही मिल जाएगा तो आपको कोई भी third party application को यूज काने का जरूवत नहीं है जो कि काफी अच्छा बात है अब दोस्तो अगर आप कोई भी files को आपका phone मेमोरी से hide करके रखना चाते है जो कि normally आपका file manager में publicly visible नहीं होगा तो आपको यहापे phone में ही file lock का option मिल जाएगा यह feature के लिए आपको कोई भी third party application को यूज करने का जरूवत नहीं है आपको main setting का अंदर security and privacy setting option में file step का नाम से एक option मिल जाएगा आप यहापे सबसे बहले fingerprint या तो password को देकर configure कर लीजिए और उसके बाद यहापे आप कोई भी files को एरगा सकते है जो कि आपका internal memory में hide रहेगा और आप यह से hidden files को आप यहाँ से secretly access कर पाएगे और आप चाहे तो यहाँ से बाद में files को remove भी कर पाएगे next feature का नाम है app lock अब दोस्तो अगर आपका phone में install हुआ कोई भी apps को lock करके रहना चाते है जो कि password या तो fingerprint से protected रहेगा तो उसके लिए भी आपको यहाँ पर option मिल जाएगा आपको main setting में से security and privacy setting में जाना है then यहाँ पर आपको मिल जाएगा app lock का option तो आप यह app lock का option से कोई भी apps को lock करके रख सकते है यह काफी useful feature है आप banking apps and some of others app में privacy maintain करने के लिए उस app को lock करके रख सकते है तो यह feature के लिए भी आपको कोई भी third party application का ज़रूरत नहीं है by default phone में ही आपको यह option मिल जाएगा दोस्तों EMUI 8.0 में आप fingerprint sensor को यूज करके से phone को lock and unlock करने के लिए ही नहीं आप fingerprint sensor को यूज करके बहुत सारे काम कर सकते है क्योंकि fingerprint sensor में आपको बहुत सारे gisters मिल जाएगा आप simply setting में जाके security and privacy setting में जाएए यहापे fingerprint ID का option से आप अलग-अलग fingerprint gisters को enable का सकते है यहापे दो तरह का gisters है touch and hold gisters and slide gisters touch and hold gisters में अगर आप fingerprint sensor को touch करके hold करके रखेंगे तब photo capture कर सकते है, call को ले पाएंगे and alarm को भी stop कर सकते है and slide gisters में अगर आप fingerprint sensor को swipe down करेंगे तब notification panel में access कर पाएंगे and photo को browse करने के time में अगर आप fingerprint sensor को left या दो right side में swipe करते है तब easily next photo and previous photo में जा सकते है तो यह सब fingerprint gisters का setting आपको यहापे मिल जाएगा EMUI 8 में, जो की काफी useful feature है दोस्तो अगर आप आपका phone को हमिशा auto rotate करके नहीं रखते है तो जब आप gallery से landscape photo को देखते है तो वो भी आपको portrait mood में ही देखना पड़ता है या तो आपको बार बार auto rotate को on off करना पड़ता है लेकिन EMUI 8 में आपको एक अच्छा features मिल जाता है अगर आप gallery में जाएंगे और यहापे more option में click करके gallery setting में जाएंगे तो आपको यहापे photo orientation का नामशेक option मिल जाएगा यहाँ से आप choose का सकते है जो की photo को rotate करने के लिए system setting को follow करेगा या तो always photo को browse करने के time में automatically rotate हो जाएगा जब आप lands के mood में आपका phone को handle करेंगे चाहे system setting में auto rotate का feature on या तो off है तो यह काफे अच्छा useful feature है आपको बार बार auto rotate को on and off करने का जरूआत नहीं है तो दोस्तों यह था honor का own custom EMUI EMUI 8 का कुछ useful features and tips and tricks अगर आपको वीडियो अच्छा लगया तो प्लीज आप like and share कीजिए और आप मेरा चैनल को भी subscribe कीजिए So once again this is Koshik here and see you in the next one Thank you guys, thanks a lot for watching, bye